हेलो गाईज नमस्कार हम अपलोगे स्किल्स में स्वागत करते हैं दोस्तों आजम बात करेंगे ब्रेकप के बारे में दोस्तों अगर आपका ब्रेकप हो गया है और आपने ब्रेकप के यादों को बुला नहीं पा रहे हैं ब्रेकप के दर्द से उभर नहीं पा रहे हैं तो आप मेरे वीडियो अन्तेक देखिए इस वीडियोमा कुछ ऐसे बातों को बात बारे बताएंगे जिसके मदद से आप अपने ब्रेकउप को यादो को बुला सकेंगे ब्रेकउप को दर्ड को समावत कर सकेंगे और अपने एक अच्छे जिन्दगी जी पाएंगे दोस्तों आप इस बात को जानने करें मेरे विडियो अन तक देखिए और मेरा चैनल स्केल्द को जुरूर सब्सक्राइब करें कि इस पर हम लुब से रिलेटेड September सियर करें दोस्तों से बीया की दर्ध से उबहर पाएंगे टिफ्स नमर टू जरूरी नहीं है कि आप में ही कोई खोट है अपने आपको अमुलियन ना करें बहतर है अपने मन को समझाए कि वह ब्यवा प्यार के लायक ही नहीं था अच्छा हुआ ब्यवाह करने के पहले ही सारी असलियत सामने आ गई इससे भी आपका यादों को भूल सके टिफ्स नमर फोर्थ टूटे दिल के बोज को हलका करने का एक प्राक्रितिक तरिका दूर तक पैदल में अगर तैरना आता है और सुबदा है तो देर तक तैरे कोई कमेडी फिल्म देके जिससे आपको दिल का बोज हलका हो सके टिफ्स नमर फाइफ अ गर के कामों मैं हाथ बढा आये टिफ्स नमर डिभान, अपने डिल का सारा अबाल Olafس एक डायरी में लिखे और उसे नदी में बहा दिखे नदी में डायरी के बहते ही आपके मन के पीड़ा भी समफ्त हो जाएगी ,इस ब्रक बत को भूलान वह ही एक सहायक होगा टिप्स नम ट्यूटर से कुछ दिन दूर रहने में भलाई है कहीं से भी पुराने संपर्क सामने आएं और आप अपने मनों पर कंट्रोल नहीं कर सके इसके बज़ाए सकारात्मक विचारों को कलेक्शन वाली वेब साइट खोले यह आपको रहत देगी तिप्स नमस त्यान कोई पुरान होती जल्दिक ब्रेकप के दर्थ से उभर पाएंगे और आप एक अपना जिन्दकी नए सुरे से शुरू कर सकते हैं और सफालता हासिल कर सकते हैं दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि इस चैनल पर हम करें कमेंट करें और सेर करें थेंक्स फार वाचिंग